Hi friends, welcome to my channel. मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ दो बहुत ही आसान से बन जो कि आप अपने बालों में बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। और यहाँ पर मैंने रबर बैंड की हेल्प से दो जूड़े बनाए हैं, दोनों का लुक बहुत ही अलग है और बहुत ही ईजी से आप अपने बालों में बना सकते हैं। मैंने सिंपल स्टेप यूज़ किए हैं इस Hairstyle को बनाने के लिए। अगर दोनों में से कोई से भी Hairstyle अच्छी लगे आपको तो प्लीज़ लाइक करिएगा। तो फर्स्ट Hairstyle के लिए मैंने एक मोटा रबर बैंड लिया है जिससे एक मीडियम पोनीटेल सिक्योर करी है। नाउ पूरे बालों को इस तरह से रबर बैंड के ऊपर फैला लेना है। आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से फैलाया है ताकि रबर बैंड पूरा कवर हो जाए। और उसको जो फैलाए हुए बाल है उसको एक हाथ से होल्ड रखना है और दूसरे हाथ से पूरे बालों को रबर बैंड के आसपास पूरा गोलाई में इस तरह से रैप करना है। आप देख पा रहे हो मैंने किस तरह से रैप किया है बालों को। तो यहाँ पर ट्रिक ये है कि आप मोटा रबर बैंड लें अगर आपको बड़ा जूड़ा चाहिए तो। अगर आपके बाल पतले हैं और मीडियम लेंथ के हैं तो रबर बैंड के बस चारों तरफ आपको बालों को इस तरह से फैलाना है, ऊपर की साइड बस होल्ड रखना है और यू पिन की हेल्प से सिक्योर करना है। ये Hairstyle एक से दो मिनट में बहुत ही आसानी से बन जाएगी। अगर आप लहंगा पहन रहे हैं, साड़ी पहन रहे हैं, जूड़ा बनाने का टाइम नहीं है तो ये एक बहुत ही अच्छी और सिंपल सी ट्रिक है जिसके थ्रू आप बहुत ही सुंदर सा Hairstyle बना सकते हैं। इसको मैं डेकोरेट भी करूँगी फ्रेंड। डेकोरेशन के बाद इसका लुक बहुत ही सुंदर आता है। एंड ये देख सकते हैं Hairstyle बन गई है ऑलमोस्ट। पिन से मैंने पूरे बालों को सिक्योर कर लिया है और बहुत ही सुंदर सा राउंड बन बन गया है। नाउ मैं यहाँ पर आर्टिफिशियल गजरा यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो ओरिजिनल गजरा लगाएंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। और गजरा लगाने के बाद इसको और भी डेकोरेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो आफ्टर डेकोरेशन इसका कंप्लीट लुक फ्रेंड देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से किया है, और जो कि दो मिनट के अंदर बनने वाला एक बहुत ही सिंपल सा Hairstyle है जो लहंगे और साड़ी में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये है first hair style. Now second hair style के लिए भी मैंने यहाँ पर रबर बैंड ही यूज़ करी क्योंकि मैं दोनों Hairstyle रबर बैंड की ट्रिक से ही बना रही हूँ फ्रेंड। सबसे पहले मैंने थोड़ा सा लो पोनीटेल बना ली है, पूरा पोनीटेल नहीं बनाना है, बस लास्ट में एक लूप छोड़ देना है। आप देख पा रहे होंगे मैंने पूरे बालों को पोनीटेल जैसे इकट्ठा किया है और लास्ट में एक लूप छोड़ा है। उसके बाद जितने भी बचे बाल हैं मैं हल्का सा बैक कॉम कर रही हूँ because मेरे हेयर थिन है। अगर आपके बाल थिक हैं तो उसको बैक कॉम करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप बैक साइड पे लेके आइए, रबर बैंड ढक जाए ताकि, और अच्छे से इस तरह से स्मूथ कर लेना है बालों को और रबर बैंड नीचे पे लगा लेनी है। आप देख पा रहे होंगे मैंने किस तरह से किया है। रबर बैंड लगाने के बाद जितने बाल बचे हैं उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है ताकि जूड़े का जो थिकनेस है वो अच्छे से बन सके, neat and clean hair style बन सके। उसके बाद मैंने यहाँ पर यू पिन लिया है और सिक्योर कर लिया है। तो यहाँ पर भी मैंने सिर्फ रबर बैंड और यू पिन की हेल्प से ये जूड़ा क्रिएट कर लिया। अब बस मैं स्मूथ कर रही हूँ बालों को। डेकोरेट करने के लिए फेस्टिव Hairstyle है इसलिए मैं यहाँ गजरा ले रही हूँ और इस तरह से इसको डेकोरेट कर लिया है। तो दोनों Hairstyle बहुत ही सिंपल है, ईजी है। अगर आपको कोई से भी Hairstyle अच्छी लगे हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। तो देख सकते हैं सेकेंड Hairstyle का ये कंप्लीट लुक।